संसार के असंख्य जीव जन्तु में से एक है मानों, जो अपने शुरू से ही परमात्मा नामक शक्ती की श्रद्धा पुर्वक उपासना करते आया है। ये वो शक्ती है जो पुरे ब्रह्मांड को चलाती है। हर साल लाखो भाविक अपने भगवान के दर्शन की आस में उसे अपने आखों से रुदे में समाने के लिए और उसकी कुरुपा दुष्टी के लिए उसके स्तान की यात्रा करते हैं। इन में से कई यात्राए उनकी दुर्गमता एवं उन्चाई के लिए कठिन मानी जाती है। ऐसे ही कठिन तम यात्राओं में से एक यात्रा है कैलाश मानस सरवर यात्रा। इस यात्रा में मानस सरवर और कैलाश परबत की परिक्रमा की जाती है। कैलाश मानोसर्व यात्रा के कई मार्ग प्रचलित है। पहला मार्ग जो भारत सरकार आयुजित है वो न्यू दिल्ली से शुरू होकर उतराखन के धर्चुला, नारायन अश्रम, काला पानी, लिम्पु पास, पुरांग और अंत में कैलाश परिक्रमा के प्रवेश्द्वार दार्चिन तक पोचता है। दूसरा मार्ग सिक्किम के गैंग टोक से शुरू होकर नतुलापास, कांगमा, लाजी, डोंगबा और अंत में दार्चिन तक पोचता है। तीसरा मार्ग जो नेपाल की राजदानी काटमांडू से शुरू होकर तातो पानी, नायलाम, संगा बजार, डोंगबा और अंत में दार्चिन तक पोचता है। चोथा मार्ग नेपाल के नेपाल गंज से शुरू होकर सीमी कोट, हिलसा, पुरांग और अंत में दार्चिन तक पोचता है। हमारी कैलाश मानस सरवर यात्रा इस चोथे मार्ग पर संपन्द हुई। नेपाल गंज, ये भारत नेपाल सीमा के लगच छोटा सा गाव है। लखनाव से बस द्वारा 188 किलोमेटर का पाट 6 घंटे का सफर तैकर हम नेपाल गंज पोचते हैं। एक रात के विश्राम के बाद हम नेपाल गंज एरपोर्ट के लिए निकलते हैं। नेपाल गंज का एरपोर्ट एक छोटा सा एरपोर्ट है। यहां से काटमांडू और सिमिकोट तक आने जाने के लिए भीवान सेवाए उपलब्त है। इस चोटे सी 20 सिटर हवाई जहाज में बैठ कर हम सिमिकोट के लिए रवाना होते हैं। नेपाल गंज और सिमिकोट का सफर 45 मिनिट का है। 2910 मिटर यानि 9550 फीट की उंचाई पर बसा सिमिकोट किसी हिल स्टेशन की तरह है। सिमिकोट में आने जाने के लिए मुख्य मारग केवल हवाई मारग है। धुसरा मारग पाइदल है जो उंचे उंचे पहारियों के बीच से गुजरता है। अनुपम निसरग संदेर्य से गिरे इस चोटे से गाउ में यात्रियों के सुविदा के लिए कई लॉजिस है। कुछ यात्री यहां एक दो दिन गुजर कर आगे की यात्रा के लिए प्रस्तान करते हैं। पहाडों में बसे इस चोटे से गाउ की जनसरख्या लगबग छेसो के करीब है। सिमी कोट हवाई अट्टे के एक भाग में 509 मिटर याने 1810 फिट का छोटा सा रनवे है। इस छोटे से रनवे के कारण विवान कमपनियों द्वारा सिर्फ STOL याने Short Takeoff and Landing टाइप के एरकाफ्ट ही इस्तिमाल किये जाते है। हीमी कोट और हिल्सा का सफर हम हेलिकेप्टर द्वारा पुरा करेंगे। एक हेलिकेप्टर में पाइलेट को गिन कर केवल 6 यात्री बेट सकते हैं। स्रीमी कोट से हिल्सा तक का तकरीबन 20 मिनिट का ये हेलिकेप्टर सफर काफी रोमांचकारी है। कई ट्रेकर सिमी कोट से पास दिन का ट्रेक करके हिल्सा तक पोचते हैं। जब आस्मान को छूने वाले बर्फिले पाहाडों के बीच से हेलिकेप्टर गुजरता है। तब उन्चे उन्चे रुक्षों के बीच उट रहे किसी भावर की भाती लगता है। लगता है। प्रूब लगता है। जब लगता है। झाल झाल हिलसा ये गाव 3,640 मिटर यने 11,940 फीट की उंचाई पर है उंचाई के कारण यहां हवा तेज चलती है और आप देख सकते हैं कि आसपास हरियाली बिल्कुल नहीं के समान है हम हेलिकेप्टर से जहां उत्रे उसके कुछी ही दुरी पर करणाली नदी बैती है ये नदी ही नेपाल-चीन की सीमा रेखा है कैलास मानस सरवर यातरा के महिनों में यहां धर्मशाला एक कुली होती है धर्मशाला में खाने और ठेहरने की सुवीदा है करणाली नदी पर बंधा ये लोहे का पुल पार कर हम नदी की दुसरी तरफ जाते है नदी के इस तरफ आते ही हम नेपाल इमिग्रेशन के टेंट से पासपोर पर इमिग्रेशन का स्टैम लगा कर गुजरते है टेंट के बाहर निकलते ही हम तिबबट में प्रविश करते है तिबबट हिमाले के उत्तरी भाग में स्तित दुनिया का सबसे उंचा पठार जो रूप ओफ वर्ड याने दुनिया की च्छत के नाम से मशूर है ये भूमी है उंचे उंचे बर्फिले परवशिक्रों की सुन्दर निले रंग के गहरे जीलों की और मीलों मील दूर तक फैले घने शामती की इस चाइनीज इमिग्रेशन की बिल्डिंग में हमारा इमिग्रेशन होता है चाइनीज इमिग्रेशन के पश्यात तक्रीबन 25 से 30 मिनिट का बर्स का सफर तैकर हम पुरांग पोस्त है यहाँ पर चाइनीज क्वश्टम द्वारा हमारे सामानों की जाच की जाती है खुरांग एक प्राचीन शहर है जो 4755 मीटर याने 13205 फीट की उंचाई पर बसा है यह पाली भाशा में इसे तकला कोट कहते है खुरांग के उत्तर में कैलास मानत सरोवर है और दक्षिन में गुरला मांधता परवत यह तकला कोट की मंडी पश्शिम तिबेट की सबसे बड़ी मंडी है खुरांग के 110 किलो मेटर के आसपास की इलाके में इंडस करनाली जो आगे चलकर गंगा नदी को मिलती है और ब्रह्मपुत्र जैसे प्रमूक नदियों का उगम है पुरांग को कैलास मानध सर्वर यातरा का प्रवेश द्वार कहा जाता है यहां से अब आगे की यातरा में हवा में ऑक्सीजन की कमी रहने वाली है इसलिए पुरांग कोशने पर या उसके पहले से ही कई यातरियों को अल्टिटूट सिक्नेस यानि उन्चाई की बिमारी की तकलीफ शुरू होती है इस तकलीफ से बचने के लिए यातरी यहां से डॉक्टर द्वारा दी गई गोलियों का सेवन करना शुरू करते है यातरी यहां दो राट ठेहर कर आगे की यातरा प्रारम करते है मानस सरवर की परिक्रमा के दर्मयान सबसे पहले हम राक्षस तल के दर्शन करते है 4,752 मिटर याने 15,590 फीट की उंचाई पर बसी इस नीले रंग के पानी की जील का आकार तकरीबबन 250 स्क्वेर किलोमेटर है इस जील को दस शीर वाले राक्षसों के राजा रावन ने बनाया इसलिए इसे राक्षस तल याने राक्षसों का तलाब कहा जाता है भगवान शीव को प्रसंद करने के लिए रावन ने यहां कठोर तपश्यर्या की इस तपश्यर्या दरमयान इस तलाब के एक विशेश दीप पर रावन हर रोज अपने एक शीर की आहूती देता था अंत में दसवे दिन रावन के अपने प्रति शद्धा और भक्ती देखकर शीव जी प्रसंद हो गए और उन्होंने रावन को दिव्य शक्तियां प्रदान की इस सरोर का पानी नमकीन है हलांकि इसके पुर्व में तकरीबन 4 किलो मीटर पर स्तित मानस सरोर का पानी मीठा है एक दुसरे के बगल में स्तित दो जीलों में से एक जील का पानी नमकीन होना और दुसरे का मीठा होना ये आपने आप में एक रहस्या है हमें बताया गया कि इस जिल में कोई जिव जन्तु नहीं रहते है अगर मौसम साफ हो तो यहां से कैलाश परवत के दूर दर्शन होते है राक्षस्तल के ठीक सामने गुर्ला मांधाता परवत है गुर्ला मांधाता बगवान शिवजी के परम भक्त ते उन्होंने भगवान शिवजी की कड़ी तपश्चरया की जब शिवजी प्रसंद हो गए तो गुर्ला मांधाता ने उनके निवास्तान याने कैलाश परवत के सामने अपने लिए जगा मांगे आप देख सकते हैं कि इस परवत पर कोई तेज चोटी नहीं है जैसे गुर्ला मांधाता नतमस्तक होकर शिवजी को प्रणाम कर रहे हो पर्यावरन की सुलक्षा के लिए यहाँ पे बायो गैस पर चलने वाले इको फ्रेंडली बस का इस्तेमाल होता है राक्षस्तल और गुर्ला मांधाता परवत के दर्शन के बाद तक्रिबन चार किलोमेटर की दूरी परस्तित मानस सर्वर के लिए हम निकल पड़ते हैं मानस सर्वर की 160 किलोमेटर की परिक्रमा बस दौरा पुरी की जाती है कहरे हिमाले की परवत शेणी का ये हीमा और बर्फ का परिसर सामान्य मनुष्य के लिए काफी समय तक अंजान था जिसका उल्लेक केवल धर्मगंत एवं पुरानों में ही पाया जाता है ऐसे इस देव भूमी और सिद्ध भूमी में आने की कल्पना सामान्य मनुष्य केवल सपनों में ही किया करते थे मानस सर्वर मानस सर्वर तिबेट की पश्शीमी भाग में हिमाल ये शुंखला में स्तित है 4,590 मीटर याने 15,060 फीट की उंचय पर निले रंग की किसी सागर के समान दिखने वाली ये मीटे पानी की अतिसुंदर जील कुदरत का एक अनोका करिश्मा है फिदाता प्रम्मदेव ने सर्वपतम इस मनोहर सरोवर की अपने मन में कलपना की इसलिए इसे मानस कहां जाता है हिंदू एवं बहुत धर्म गृंतों में मानस सरोवर के संधेर्य का रसभरीत वरणन किया है इनमें कहां है के मंद हवा में नर्तन करती सरोवर की लहरे किनारे को चुम रही है सरोवर का पानी काँच के समान पारदर्शी है मानस सरोवर के किनारे के चोटे चोटे पत्तर सुर्य प्रकाश में किसी रत्नों के भाती चमक रहे है इस सरोवर में कई सुवर्न कमलों के साथ मोती खाने वाले अंगीनत राजहंस है सरोवर में यक्ष, गंधर्व, किंदर और लावन्यवती अपसराएं जनक्रिडा कर रही है किनारे पर थंडी हवा के जोकों पर जुनने वाले कलपरुक्ष खड़े है और इंद्र का एरावद मुक्त रुक से संचार कर रहा है बूतल के अत्यनत सुन्दर दुश्य में से एक दुश्य मानस सरोवर का है मानस सरोवर में कई जगों पर पानी इतना शुद्ध और निर्मल है कि 6 फीट गहरे पानी में डुबे पत्थर भी सपष्ट दिखाई देते है ऐसा कहां जाता है कि इस जिल में स्नान करने से मनुष्य के सारे पाप धुल जाते है मानस सरोवर की परिक्रमा के दर्मयान कुछ थलों से कैलाश परवत के दूर दर्शन होते है मानस सरोवर पर पुजा अर्चना के लिए भावी पुजा की सामगरे अपने साथ लाते है होई कों का मानना है कि सवेरे के ब्रम्व मूर्थ पर देव यादी मानस सरोवर में स्नान करने आते है मानस सरोवर में स्नान और पुजा अर्चा करने के पश्याद बस दौरा हम दार्चिन पोस्ते हैं दार्चिन को कैलाश का बेस कैम कहा जाता है 4575 मीटर याने 15,010 फीट के उंचाई पर बसा ये चोटा सा गाव कैलाश परबत के ठीक सामनिस्तित है वो रात होटेल में गुजार कर दूसरे दिन सुबो हम कैलाश परिक्रमा के लिए निकल पड़ते हैं दार्चेन से कुछ किलोबिटर की बस यातरा करके हम यमदवार के नजदिक पोचते हैं जीन यात्रियों को गोड़े पर सवार होके कैलाश परबत की परिक्रमा करनी होती है उन्हें यहाँ गोड़े मिल सकते है दो हजार अठरा में तीन दीन का एक घोड़े का भाड़ा यानि चार्जेज उन्नी सो से दो हजार चाइनीज यौन यानि बीस हजार से बाईस हजार इंडियन रुपीस तक का होता है टीवीडी लोगों के लिए याक सब कुछ है यह उनका भगवान है यह उनका वाहन है इसका वे दूद पीते है और इसका मास भी खाते है यमद्वार कैलाश परबत की करिक्रमा यमद्वार से शुरू होती है 4860 मीटर यानि तक्रीबन 15940 फीट पर बसा ये एक छोटा सा मंदिर है यात्री इसके एक द्वार में से प्रवेशकर ठीक सामने वाले दूसरे द्वार में से बाहर निकलते है इस तरह वे मंदिर की दो या तीन बार दक्षना करते है यमद्वार से यात्रियों को कैलाश परबत के साउथ वेश्ट फेस यानि दक्षिन पश्शिमी मुख के दर्शन होते है हिंदु धर्म के अनुसार यम देवता को मुरुत्यू का देवता माना जाता है भाविकों की ऐसी धर्णा है कि यमद्वार से गुजरने पर कैलाश परिक्रमा के लिए यम देवता हमारी आत्मा को शुद्ध करते है इस कैलाश पर्वत के साउथ वेश फेस पे जो किसी तीर के मुख के समान एक गड़ा दिखाई देता है उसे भाविक भगवान शंकर की तीसरी आख मानते है तीन दीन की कैलाश परिक्रमा यमद्वार से शुरू होती है पहले दिन बारा किलोमेटर का रस्ता तैकर भाविकों को देरा फुक इस जगह पर पहुचना होता है इस यात्रा में यमद्वार के सिवाए यहां कोई मंदिर और मुर्ती नहीं है यहां निसर्ग ही भगवान है इस यात्रा के दोर्यान हमारी आत्मा को उस दिव्यात्मा से मिलाना है हमें अपने रुदे में जाक कर हिर्गुन का अनभो प्राप्त करना है कर दोल बात्रा कर दोपने प्राप्त कर देंटे है कैलाश परवत की परिक्रमा 52 किलोमेटर लंबी है इसे घोड़े पर या पैदल तीन दिन में पुरा किया जाता है ये कैलाश परवत का पश्शीमी मुख यानि वेश्ट फेस है पश्शीमी तिबेट की हिमालाई परवत शेडि में स्थेद कैलाश परवत 6638 मिटर यानि तक्रीबन 2780 फीट की उंचाई पर है कैलाश परवत की परिगी यानि सरकम्श्वरंस लगबग 30 माइल का है कैलाश परवत हिंदू, बौध, जैन और बौन धर्म में काफी पवित्र माना जाता है हिंदू धर्म गरंतो और पुराणों के अनुसार ये परवत भगवन शीव और पारवती का निवास्तान है इंद्रादिय देवताओं के लिए ये एक अगम्मे और अद्बुत स्तान है बगवान मिश्णु के लिए ये किसी तिर्तस्तल के समान है बहुत धर्म में इससे मेरू परवत कहते है बहुत्द धर्म के अनुसार कैलाश परवत और उसके आसपास का परिसर ब्रह्मान का केंद्र बिंदु माना जाता है बौन धर्मियों भी कैलाश और उसके आसपास का परिसर रहस्य मैं मानते है इस धर्म के अनुसार कैलाश परवत नौ मंजिल स्वस्ती के समान है और वो शांती और समाधान का एक अलग ही आयाम है जैन धर्मियों में भी कैलाश परवत काफी पवित्र परवत माना जाता है जैन धर्मियों के अनुसार उनके त्रित हर्थ कारा रुश्यव देव को अस्टपत परवत पर जो कैलाज का बगल का परवत है उस पर दिव्यत पर प्राप्त हुआ हिंदु धर्मिया कैलाज परवत की सिर्फ तीन चोता ही परिक्रमा करते हैं इसलिए उनकी परिक्रमा यमद्वार से शुरू हुकर वापस यमद्वार पर समाप्त होने के बज़ाए जुतुल फुक की नीचे जोंग जर्पू पर समाप्त होती है बॉन धर्मिया कैलाश परवत की 52 किलोमेटर की लंबी परिक्रमा सास्टांग दंडवत से पूरी करते है इसे नमस्कार कदरक्षिना कहा जाता है नमस्कार कदरक्षिना काफी कठिन मानी जाती है इस तरह नमस्कार करते हुए कैलाश परवत की 52 किलोमेटर की परिक्रमा जिसे गोडे से अथ्वा पाइदल चलकर तीन दिन में पूरा किया जाता है उसे इस प्रकार तकरिबन 25 दिन लगते हैं यह प्रदेश रहसे में इसलिए है कि कई भाविकों को यहां दूर से घंटो या शंकों के आवाद सुनाई देते है तो कई भाविकों को कुछ भी सुनाई नहीं देता इसे कैलाश का खुत्तरी मुख याने नौर्थ फेस कहां जाता है कैलाश परवत की शिकर पर हमेशा बारा मास बर्प जमा होती है इसके दूर दशन से किसी चमकले रत्न से सजे रजश शिकर का भास होता है यात्रियों के ठेरने के लिए देराफुक में कई धर्मशा लाए है भाविकों की ये शद्दा है कि एक बार कैलाश परिक्रमा से इंसान के सारे पाप धुल जाते है 108 बार कैलाश परिक्रमा करने से इंसान सीधे निर्वान को जाता है यामाश शिवा ओू ओू नामाश शिवा ओू अगर मोसम ने साथ दिया तो सुर्योदे के समय स्वर्ण किर्णों में नाता हुआ कैलाश का शिखर दिखाई देता है इस मनमहुक दुर्श्यो को गोर्डन कैलाश कहते है कैलाश परवत के शिखर की चोटी किसी बड़े नाक के फन की तरह दिखाई देती है अगर मोसम खराब हुआ तो भाविकों को देराफोक से ही दार्चेन के लिए लोटना पड़ता है देराफोक में एक रात के विश्राम के बाद दूसरे दिन सुबह हम दोल्मा पास के लिए निकल पड़ते है दोल्मा पास दोल्मा याने पारबती कैलास परिक्रमा का सबसे उंचा स्तान ये 5,500 मीटर याने 18,200 फीट की उंचाई पर है यहां से भाविक नीचे की और उतरने लगते हैं तिबेटी बाविक दोल्मा पास पे रंगीन कपड़े के तुकड़ों के साथ नाखून, बाल और सोने के छोटे वस्तुएं अरपन करते हैं दोल्मा पास से नीचे उतरते वक रास्ते में गवरी कुन लगता है हिंदू धर्म के अनुसार यहां भगवान शीव और पार्वती स्नान करते हैं गवरी कुन से हम नीचे की तरफ उतरना शुरू करते हैं और शान तक जुतुलफुक तक पोच जाते हैं दूसरे दिन की ये 22 किलोमेटर की परिक्रमा सबसे कठिन मानी जाती है जुतुलफुक में गेश्ट हाउस के साथ खाने पिने की प्रादमिक सुविदाय हैं तीसरे दिन सुबह हम जुतुलफुक से निकल कर पाच किलोमेटर पर बसे जोर्जन्खु की तरफ आते हैं जोर्जन्खुर पर हमारी 49 किलोमेटर की कैलाश परिक्रमा समाप्त होती है उसी दिन हम जोर्जन्खुर से दार्चिन तक पोस्ते हैं दार्चिन में एक रात की विश्रम के बाद अगले दिन से हमारी वापसी की यात्रा शुरू होती है कैलाश पर्वत की परिक्रमा के बाद कई भाविक तिर्थ पुरी जाते हैं इसके आलावा कई भाविक अश्टप्रत होकर कैलाश के बगल के पर्वत नंदी पर्वत की परिक्रमा करते हैं यह ऐसा अद्भुत इलाका है जहां जितना भी समय व्यतित करो उतना कम लगता है यहां निसर्ग अनभों का अनोखा आत्मिक समाधान मिलता है यहां की शांती हमारे रिदे के अंगिनत तार छेड़ती हुई ब्रम्बांड की लहरों से मिलने का आबास देती है पृत्वी पर शायद ही कोई ऐसा परिसर हो जो मनुष्य को किसी अलग ही दुनिया में ले जाता हो जीवन में एक बार यहां अवश्या आना चाहिए नामा शीवा ओो Aum Nama Shiva Aum Nama Shiva